अश्वरिया, सबसे बहुत वेलकूम, थैंक यू होना चाहिए था, और किसी एक इनसान के हाथ में यह पावर नहीं देनी चाहिए, आपको निकालने की, क्योंकि यह एक बहुत बड़ा शो है, बहुत बड़ा प्लाटफॉर्म है, और बहुत लोगों की टीम इसके पीछे काम करती है, किसी परप्रस से काम करती है, तो उनका प उमीदों पर ही पानी फेर रहे हैं, तो आप गलत है महाँ पर, so it was very unfair, आप क्लियरली देख सकते कि इशा किसके साथ रह रही थी, वो एक तरह से चमची बन चुकी है, वापस अंकीता दी, मंकु यार, मंकु यार, जो करती है न, वो बहुत क्लियरली विजिबल था, और इशा के लिए में एक थ्रेड बन चुकी थी, क्योंकि मैंने उनको नॉमिनेट किया था, और मैं उनकी चीजे पॉइंट आउट कर रही थी, call-out कर रही थी, so इस वज़े से उनको लगा कि आश्वर्या भारी पढ़ रही है मुझ पे, तो निकालो इसको, क्योंकि नील उस पर भारी नहीं पढ़ रहा था, उस पर भारी मैं पढ़ रही थी, जबकि ईशा का मुझ से ज़्यादा अच्छा बांड था, तो हाँ, ईशा ने मुझे निकाल दिया। चीज भूल गई थी, जो मैंने पिछले बार नहीं बोली, विकेंड के बार पर जब मुझे डाटा गया, उसके बात, उन्होंने सर ने यही बोला, कि ये बात मैंने एक को बोली है, बट विक्की ये तुम्हारे लिए भी था, क्योंकि तुम दोनों ऐसा करते हो, तो दोनों आप्टिंग करते हैं, वो गेम गेम नहीं, जहां पे आपको कॉपी करनी पड़े, वो बोलते हैं न, फर्रे, फर्री, जो एक फिल्म का प्रमोशन हो था, फर्रे, तो वो कॉपी पेस्ट की हुई चीजें, वहाँ पे वो चली जा रही है उनकी, और कुछ मजा नहीं आ रहा, कुछ नया अगर करते, अपने दिमाग से, जो उनमें है नहीं, तो बेटर होता हूँ उनके लिए भी, तो ठीक है, खेलिए आप अपना, जो भी खेल रहे हैं, आ आप एक साज में के तब बॉल्ट स्टाल के, आप उसे क्या लिए कोड़ करें कि जैसे नील कापी काम है, आप वोकल है साथ में, तो क्या करें चाहिए? नील को वोकल होना चाहिए, for this game, yes, और in general also, क्योंकि वीक तो बिल्कुल भी नहीं होगा, अब उसमें एक रेज आ गई है कहीं नहीं कहीं, और मैंने देख लिया है, मेरे जाने के बाद हो जो वो चिलाया है इशा पे, and yes, बहुत हर्ट है, क्योंकि he was not expecting, तो यही हुआ था क और सबसे बड़ी बात rule breaking के आधार पे मैं नहीं जा सकते थी, क्योंकि मैं बहुत disciplined लड़की हुए इस मामले में, अपने चीज़े time पे करती हूँ, अपना काम time पे करती हूँ, बहुत organized हूँ, और जहां बोला गया है rule break नहीं करती हूँ, तो नहीं करती हूँ, so ठीक है, अ अपनी personal grudges निकाली है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, येस, definitely, बिल्कुल सही बोल रही है, disadvantage तो है, और मेरा loss हुआ है, इसमें क्योंकि मैं बाहर हो गई, और बाहर आके देखा कि मैं बहुत strong आ रही थी, screen पे, और शायद कहीं न कहीं, इशा को ये feel हो गया होगा, कि म मेरे लिए a threat है, इसलिए उसने मुझे निकाल दिया, अरे husband wife है, वो उनकी chemistry, उनका equation, I don't know, उसने हाथ उठाया, मतलब देखा तो है clip में, पर पता नहीं कि उनका क्या है, अब वो, I don't know, heat of the moment होगा, क्या होगा, मुझे नहीं पता, बंद कमरे में वो लो कैसे लड़ते हैं तो husband wife है, मैं उस equation पर मैं क्या ही comment करूँ, बढ़ हाथ नहीं उठाना चाहिए, अगर ऐसा है तो, क्योंकि मेरे relationship पर भी बहुत जादा comments उठी हैं, मतलब comments की हैं लोगोंने, सवाल उठे हैं, तो वैसा नहीं है, जैसा दिखता हैं, तो, judge करने वाले हजार लोग हैं मैं इतना ही बोलना चाहूंगी, हाँ, विकी ने call किया था और उन्होंने बोला था कि अगर जा रहे तो हसी खुशी रहेंगे, कुछ planning नहीं हुई थी और आपने देख लिया कि कितना हसी खुशी वो अंदर रहे हैं हमारे साथ, वो शुरुवात से हमारे against गए हैं, तो, it's very clear कि वो लोग plan करके आए थे, हम नहीं plan करके गए थे अग्टिंग कर रहे हैं बस इतना ही कहना चाहती हूं, he's acting मुझे भी लगा था, और मैंने बहुत admire किया उनको शुरुवात में, but he didn't do anything I think यही उनका game plan है, शायद, कि लड़की कसारा लो और आगे बढ़ो, खुद का कुछ है नहीं, उनका, खुद का कोई stand नहीं है, मेरे ख्याल से अब की तरह में कैसे है, फ्लॉप, वाइ फ्लॉप, इसे क्या चीज़ आपने लेखी है, फ्लॉप ही है, क्या है न या, वो husband के कहने पे तो चलती है, वो खुद का कुछ game नहीं है, उनका, जो विक्की बोलता है, उनको करना पड़ता है, और वो ही कर रही है मैं यही बोलना चाहूंगी कि प्लीज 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 नील को सपोर्ट कीजिए, अब मैं बहार आखे हूं तो I just want him to win, और नील एक बहुत अच्छा इंसान है, बहुत ही fair परसन है, जो हमेशा उसने justice किया हर एक किसी के साथ, तो प्लीज उसके लिए वोट कीजि उसको जिता ही है, thank you